नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रणव फिर से आपके अपने चैनल pranav Krishi Kendra में स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ एवं कुशल मंगल से होंगे। किसान भाइयों, आज मैं बात करने वाला हूं गेहूं के फसल में पानी के शेड्यूल के बारे में। मतलब गेहूं के फसल में पहले पानी से लेकर गेहूं पकने तक कितनी बार पानी देना चाहिए और किस समय पर देना चाहिए, इस बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देने वाला हूं। अगर आप भी गेहूं के फसल लगाए हो तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ख़ास है। वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी क्या है आपको एक सही जानकारी मिल पाएगी। तो किसान भाइयों, पहला सिंचाई हमें गेहूं बोने के 20 से 25 दिन बाद अपने खेत में कर देना चाहिए, क्योंकि इस अवस्था में हमारे जो गेहूं का जड़ का विकास होती है। इसलिए हम गेहूं के बुआई के 20 से 25 दिन बाद अपने खेत में पहला सिंचाई कर देना चाहिए, तभी क्या है जड़ का अच्छे से विकास हो पाएगी। अगर आपकी मिट्टी मोटी मिट्टी या काली मिट्टी है तो आप 25 से 27 दिन बाद भी अपने खेत में पहला सिंचाई कर सकते हैं। अगर आपकी मिट्टी हल्की प्रकार की है तो आप 15 से 17 दिन बाद अपने खेत में पहला सिंचाई कर दें। मिट्टी के ऊपर भी सिंचाई का डिपेंड रहता है। तो किसान भाइयों, दूसरा पानी गेहूं के टिलरिंग की अवस्था में दे देना चाहिए, मतलब 40 से 45 दिन में। इस समय अगर हम अपने खेत में पानी दे देते हैं तो हमारे पौधे में टिलरिंग अच्छे से हो पाती है और पौधे में कल्ले की संख्या में वृद्धि होती है। इसलिए हमें दूसरा पानी 40 से 45 दिन में लगा देना चाहिए। अगर हाँ, अगर मिट्टी मोटी प्रकार की है तो आप 40 से 45 दिन में दूसरा पानी लगा सकते हो। अगर आपकी मिट्टी हल्की प्रकार की है तो आप 30 से 35 दिन में दूसरा पानी लगा देंगे। किसान भाइयों, तीसरा पानी हमें 60 से पैंसठ दिन में के बाद लगा देना चाहिए, क्योंकि इस समय गेहूं के पौधे का विकास होती है, गेहूं के पौधे में छोटे-छोटे गांठ बनती है, गेहूं के पौधा मजबूत बनती है। इसलिए हमें तीसरा पानी 60 से पैंतालीस दिन पैंसठ दिन में लगा देना चाहिए। किसान भाइयों, चौथा पानी गेहूं के पुष्प अवस्था में कर देना या लगा देना चाहिए, मतलब 80 से पचासी दिन में हम गेहूं के फसल में चौथा पानी लगा सकते हैं, ताकि पौधे में फलरिंग अच्छे से हो पाए तथा दाने अच्छे से लगे, दाने में दूध भराव ठीक से हो पाए। इसलिए हमें चौथा पानी गेहूं के पुष्प अवस्था में कर देना चाहिए। किसान साथियों, पांचवा pani, पांचवा जो pani है जो आप गेहूं के दूध भराव अवस्था में कर देंगे, मतलब 100 से 105 दिन में कर देंगे। इस समय गेहूं में दूध, गेहूं के दाने में दूध भराव होती रहती है, इसलिए इस समय हमारे खेत में नमी बनाए रखना जरूरी होता है। इसलिए हमें जो पांचवा pani है गेहूं के दूध भराव के अवस्था में कर देना चाहिए, ताकि दूध भराव अच्छे से हो पाए और दाना अच्छे से बने। किसान साथियों, गेहूं में जो आखिरी pani है वो 115 से 120 दिन में कर देना चाहिए। इस समय हमारा गेहूं पकना शुरू हो जाता है। इस समय अगर गेहूं में सिंचाई कर देते हैं तो दाना पिचका नहीं होता है, दाना भराव ठीक से होता है, दाना मोटा बनता है, दाना में वजन आती है और दाना में चमक बरकरार रहती है। इसलिए किसान भाइयों, हमें जो छठवां pani या हमें जो आखिरी pani है 115 से 120 दिन में लगा देना चाहिए। किसान भाइयों, आशा करता हूं आपको एक गेहूं के फसल संबंधित एक सही और सटीक जानकारी दे पाया हूं। जानकारी अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। किसान भाइयों, चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, मैं जब भी फसल संबंधित, किसानों के हित संबंधित या धान बेचने के संबंधित कोई भी नया वीडियो लाऊंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ सके। धन्यवाद किसान भाइयों।